तो जोरदार तालियों के साथ आतिशी जी का स्वागत कीजिए आप लोग। आतिशी जी के बारे में हम बता दें आपको कि ये एक नहीं, दो नहीं, कई सारे मंत्रालय संभाल रही हैं दिल्ली सरकार में। Women and child development, education, tourism, art, culture and language, public works department और पावर, यानी कुल मिलाकर दिल्ली सरकार एक तरह से आप संभाल रही हैं और arvind kejriwal जी की एब्सेंस में तो संभाल ही रही थी, ऐसा कह सकते हैं। तो देखिए, you have to tell me about that situation जो सबसे पहले हमने देखी थी टीवी पे जब जमानत मिली arvind kejriwal जी को, तो वो जो आपकी और manish sisodia की वो रूम के अंदर तस्वीर थी जब आप वॉच कर रहे थे लाइव कि कोर्ट क्या जजमेंट सुनाएगा, तो वो, वो मोमेंट कैसा था?
देखिए, आम आदमी पार्टी पिछले दो साल से बहुत संघर्ष के दौर से गुजरी है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने हमारी पार्टी को टारगेट किया, हमारी सरकार को टारगेट किया, मुझे लगता नहीं है कि इस देश के इतिहास में किसी पार्टी, किसी, अ, सरकार को इतना टारगेट और विक्टिमाइज किया होगा जितना आम आदमी पार्टी को किया गया। हमारे स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन जी को गिरफ्तार किया गया, हमारे शिक्षा मंत्री manish sisodia जी को गिरफ्तार किया गया, हमारे सांसद sanjay singh जी को गिरफ्तार कर दिया गया और आखिरकार हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी को गिरफ्तार कर लिया गया। इन सबको ऐसे कानून के तहत गिरफ्तार किया, पीएमएलए, जिसमें बेल मिलना लगभग असंभव है, वो ऐसा स्ट्रिंजेंट कानून है। तो जिस दौर से हम पिछले दो साल से गुजरे, जिसमें एक के बाद एक, एक के बाद एक आम आदमी पार्टी के नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा था, लंबे लंबे समय तक जेल में रखा जा रहा था, तो मुझे लगता है कि जब आखिरकार इस दौर का अंत आया है, और वो भी पिछले एक महीने में ही आया है, तो स्वाभाविक बात है कि हम खुश तो होंगे ही। और arvind kejriwal जी हमारे पार्टी के मुखिया हैं, पर्सनली हम सबके मेंटर भी हैं, हम सबको राजनीति में लाने वाले भी arvind kejriwal जी भी हैं। तो जिस दिन arvind kejriwal जी की जमानत का फैसला आया, स्वाभाविक बात है कि सिर्फ मैं नहीं, आम आदमी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता और मुझे लगता है दिल्ली में रहने वाला हर व्यक्ति उतना ही खुश था जितने मैं और manish sisodia जी खुश थे।
आतिशी देखिए, जो विपक्ष है ना, वो हमेशा ये कहता है कि भाई जेल में थे, अब बेल पर हैं, खुशी किस बात की, जश्न किस बात की?
जी, <laughs> ये बहुत मजेदार बात है। भारतीय जनता पार्टी पिछले दो साल से, क्योंकि, आ, ये तथाकथित शराब घोटाला, ये फर्जी केसेस पिछले दो साल में शुरू हुए, तो पिछले दो साल से लगातार भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता सुबह से लेकर शाम तक हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हर डिबेट में एक ही बात कहते थे कि अगर ईमानदार है और कुछ नहीं किया तो जमानत क्यों नहीं मिल रही, जमानत क्यों नहीं मिल रही, जमानत क्यों नहीं मिल रही, जमानत क्यों नहीं मिल रही। अब जब जमानत मिल गई है तो कहते हैं जमानत ही तो मिली है, जमानत ही तो मिली है, जमानत ही तो मिली है। अब बताइए आप, ट्रायल आप शुरू नहीं करेंगे। दो साल हो गए जब से ये केस रजिस्टर हुआ है। दो साल में इन्होंने हजारों रेड कर दी, सैकड़ों अफसरों को लगा दिया ईडी और सीबीआई की। दो साल में अभी तक एक रुपए की भी रिकवरी नहीं कर पाई है भारतीय जनता पार्टी की एजेंसीज। सो ऑब्वियस है वो तो मुकदमा शुरू ही नहीं करना चाहते, क्योंकि उनको पता है कि जैसे ही मुकदमा शुरू होगा दूध का दूध पानी का पानी होगा, दो मिनट भी केस टिकने वाला नहीं है। तो देखिए इस स्टेज पर बेल के अलावा कोर्ट दे क्या सकता है?
बीजेपी,
और हमारे साथी हैं आ, मेरे दोस्त saurabh bhardwaj जी, उन्होंने एक बड़ी मजेदार बात कही थी जो मैं हमेशा कोट करती हूँ। उनसे भी किसी ने यही पूछा था कि जी बेल ही तो मिली है, तो कहते हैं जज और क्या दे सकते हैं, अपनी किडनी तो नहीं दे सकते ना, बेल ही दे सकते हैं। <laughs>
अच्छा ये बताइए आतिशी की नैतिकता की बात पे सवाल उठाती है बीजेपी, वो कहती है कि नैतिकता किस बात की? वो तो कह रहे थे कि शोध भी होना चाहिए arvind kejriwal जी के ऊपर। वो ये भी कहते हैं कि आ, ये अभी फिलहाल ये सब चल रहा है, लेकिन वापस तो कन्विक्ट होना ही है, तो ये जश्न किस बात का? और पटाखों पे बैन लगाती है आपकी सरकार, और जब रिलीज होते हैं तो जश्न मनाया जाता है पटाखों के साथ,
देखिए मैं तो भारतीय जनता पार्टी की एजेंसीज को चैलेंज करती हूं, आप ट्रायल शुरू तो करवाइए, आप मुकदमा शुरू तो करवाइए।
आतिशबाजियां होती हैं।
दो साल में एक रुपए की रिकवरी आप कर नहीं पाए हैं, इसीलिए आप मुकदमा शुरू करा नहीं कर नहीं रहे हैं। क्यों? क्योंकि कुछ तो सामने रखेंगे, कुछ तो एविडेंस रखेंगे, कुछ तो कहेंगे अगर भ्रष्टाचार हुआ है एक रुपया तो कहीं से मिला होगा। दूसरी बात, आपको यह भी समझना है कि जब तक ट्रायल शुरू नहीं हुआ कोर्ट क्या कह सकता है? जितना कोर्ट कह सकता है उससे बहुत ज्यादा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने, मुझे लगता है कि यूपीए के दौर में ये कहा गया था केज्ड पैरेट हैं ये एजेंसीज। आज फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार के मुंह पे तमाचा मारा है सुप्रीम कोर्ट ने। जब सुप्रीम कोर्ट के एक जज कहते हैं कि केंद्र सरकार की एजेंसीज एक पिंजरे में बंद तोते की तरह है जो सिर्फ अपनी मालिक की आवाज में बोलती हैं, जब सुप्रीम कोर्ट कहता है कि arvind kejriwal जी की गिरफ्तारी एक दुर्भावना के तहत थी, जब सुप्रीम कोर्ट कहता है कि इन एजेंसीज को अबव बोर्ड होना पड़ेगा, तो इससे ज्यादा तमाचा सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार को क्या दे सकता है? आप ही मुझे बताइए।
और, और अरविंद केजरीवाल का जब जिक्र होता है आतिशी, तो वो ये भी कहा जाता है कि वो टाइमिंग, जब उन्होंने रेजिग्नेशन दिया अपना, भाई जब जेल हुई थी उस वक्त रिजाइन क्यों नहीं किया आप? चूंकि हरियाणा चुनाव आ रहे हैं तो उससे भी जोड़कर देखा जा रहा है कि इसलिए वो टाइम का इंतजार कर रहे थे, अब उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो इस्तीफा देने जा रहे हैं।
अगर आप भारतीय जनता पार्टी के पिछले 10 साल का इतिहास देखिए, 2014 से आज तक, जहां जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीतती है, वो सीबीआई और ईडी का प्रयोग करके विधायक तोड़ती है, विधायक खरीदती बेचती है और अपनी सरकार बनाती है। ये ऑपरेशन लोटस करके भारतीय जनता पार्टी ने गोवा में सरकार बनाई, महाराष्ट्र में सरकार बनाई, कर्नाटका में सरकार बनाई, अरुणाचल प्रदेश में सरकार बनाई, मध्य प्रदेश में सरकार बनाई। तो ये लोकतंत्र का हनन है जो भारतीय जनता पार्टी करती है। जहां पर विधायक की खरीद फरोख्त नहीं हो पाई, वहां पर उन्होंने एक नया फॉर्मूला अपनाना शुरू कर दिया कि जहां पे विपक्ष की सरकारें हैं वहां पे मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लो, सरकार उसके माध्यम से गिराने की कोशिश करिए। उन्होंने हेमंत सोरेन जी को गिरफ्तार किया, उसके बाद Arvind Kejriwal जी को गिरफ्तार किया। और आप देखिए, जिस समय Arvind Kejriwal जी गिरफ्तार हुए थे उसी समय सिद्धरमैया जी पर भी एक केस हुआ, पिनरई विजयन जी की बेटी पर केस हुआ। तो अगर Arvind Kejriwal जी गिरफ्तारी के बाद इस्तीफा दे देते तो हेमंत सोरेन जी और Arvind Kejriwal जी के बाद,
नहीं, ये सवाल इसलिए भी आतिशी कि manish sisodia ने फौरन इस्तीफा दिया, इन्होंने क्यों इंतजार किया, इसलिए सवाल उठते हैं ना।
देखिए जब एक
आपने अपने मंत्री से इस्तीफा करवा दिया, खुद नहीं दिया।
देखिए जब एक मंत्री इस्तीफा देता है, एक मंत्री के पास कुछ विभाग होते हैं, एक दूसरे मंत्री को वो विभाग दिए जाते हैं। जब एक मुख्यमंत्री इस्तीफा देता है तो उन, जब एक मुख, नहीं सुन लीजिए पंकज जी, नहीं नहीं पंकज जी सुन लीजिए, नहीं पंकज जी सुन तो लीजिए, अरे सुन तो लीजिए।
नहीं, इसीलिए कहते हैं आतिशी, इसीलिए कहते हैं कि शोध, इसीलिए कहते हैं शोध करना चाहिए। कोई डिपार्टमेंट अपने पास रखा ही नहीं।
अगर एक, जब एक मुख्यमंत्री इस्तीफा देता है तो सरकार पूरी इस्तीफा देती है, सरकार फिर से बनती है। जो नया मुख्यमंत्री होता है उसे फ्लोर ऑफ द हाउस पे अपना कॉन्फिडेंस वोट फिर से दिखाना होता है। तो इसलिए एक मुख्यमंत्री का इस्तीफा, आप याद करिए जब हेमंत सोरेन जी ने इस्तीफा दिया था, चंपई सोरेन जी ने तुरंत अपना स्टेक क्लेम किया था गवर्नर के पास। तीन दिन एक मेजॉरिटी सरकार के मुख्यमंत्री को एक्सेप्ट करके करने में लगा दिए थे वहां के भारतीय जनता पार्टी के गवर्नर ने। क्यों? आपको नहीं लगता वहां पे भारतीय जनता पार्टी विधायकों की तोड़फोड़ करने की कोशिश कर रही थी, बैकडोर से अपनी सरकार बनाने की कोशिश कर रही थी? तो अगर Arvind Kejriwal जी तब इस्तीफा देते तो एक के बाद एक, एक के बाद एक विपक्ष के मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारी की लड़ी शुरू हो जाती। ममता बनर्जी गिरफ्तार होती, पिनरई विजयन गिरफ्तार होते, सिद्धरमैया जी गिरफ्तार होते, स्टालिन गिरफ्तार होते। तो लोकतंत्र को बचाने के लिए, विपक्ष की सरकारों पे ये हमला जो हो रहा था रोकने के लिए, इसलिए Arvind Kejriwal जी ने उस समय इस्तीफा नहीं दिया। और मैं मानती हूं बिल्कुल सही किया। उसके बाद कम से कम वो मुख्यमंत्रियों के इस्ती-, मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारियों की लड़ी रुकी तो सही।
नहीं, पर अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ना कि मुख्यमंत्री के तौर पर जो पावर्स है सब छीन लिए, आप सचिवालय नहीं जा सकते, किसी फाइल पे हस्ताक्षर नहीं कर सकते, पासपोर्ट तो खैर पहले से जमा ही है, तो फिर अब कोई और काम था नहीं, अब तो इसके अलावा कोई चारा था नहीं।
देखिए, Arvind Kejriwal जी जब से मुख्यमंत्री बने हैं तब से उन पे कोई ना कोई पाबंदी लगी रही है। आप याद करिए 2015 में सड़सठ सीट लेके मुख्यमंत्री बने फरवरी 2015 में। तीन महीने के अंदर अंदर मई 2015 में केंद्र सरकार की एमएचए एक इलीगल नोटिफिकेशन निकालती है और Arvind Kejriwal की सारी ताकत छीन लेती है। उसके बाद एक एलजी के बाद दूसरा एलजी, दूसरा एलजी के बाद तीसरा एलजी, जिन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी Arvind Kejriwal के काम रोकने पे, उन पे पाबंदियां लगाने पे। आठ साल हमने हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में एक लीगल लड़ाई लड़ी। हम सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच से दिल्ली की चुनी हुई सरकार के हक में फैसला लेके आए। आठ दिन के अंदर अंदर केंद्र सरकार जेएनसीटीडी अमेंडमेंट एक्ट लेके आ गई और चुनी हुई सरकार की सारी पावर छीन ली। इस सब के बाद भी, इस दस साल की पाबंदियों के बाद, इस दस साल के काम रोकने के प्रयास के बाद Arvind Kejriwal जी ने दिल्ली में जो काम करके दिखाया है, कोई भी राज्य सरकार पिछले पचहत्तर साल में नहीं करके दिखा पाई है। तो अभी तक कोई भी पाबंदियां Arvind Kejriwal जी को काम करने से रोक नहीं पाई है। दूसरी बात, अगर आप टेक्निकल क्लैरिफिकेशन चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि Arvind Kejriwal जी के पास कोई डिपार्टमेंट नहीं है तो सारी फाइलें मंत्री साइन करते हैं, उनके पास वही फाइलें जाती हैं जो एलजी साहब के पास जानी होती हैं, और उनको साइन करने की परमिशन सुप्रीम कोर्ट ने दी हुई है। तो Arvind Kejriwal जी को मुख्यमंत्री बनने पर कोई रोक नहीं थी, मंत्रियों को आदेश देने पे कोई रोक नहीं थी, विधायकों को आदेश देने पे कोई रोक नहीं थी, फाइलें साइन करने पे भी कोई रोक नहीं थी। लेकिन उन्होंने इस्तीफा इसलिए नहीं दिया है।
नहीं, जिसको आप अच्छाई के रूप में पेश कर रही हैं आतिशी, ये तो स्ट्रेटेजी बताई जाती है Arvind Kejriwal जी की।
देखिए, Arvind Kejriwal जी का जो इस्तीफा है ना, उसको समझने के लिए आपको Arvind Kejriwal the person को समझना जरूरी है। Arvind Kejriwal जी आज दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, एक सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग नेशनल पार्टी के अध्यक्ष हैं, लेकिन Arvind Kejriwal वो व्यक्ति हैं जो एक आईआरएस की नौकरी करते थे, एक इनकम टैक्स कमिश्नर थे। जो इनकम टैक्स कमिश्नर बन जाता है ना हमारे देश में, अपने सात पुश्तों लायक पैसा कमा लेता है भ्रष्टाचार कर करके।
आतिशी, आतिशी देखिए, मैं शुरुआत से एक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं जो मैं नहीं करता, वो विपक्ष करता है।
लेकिन अरविंद नहीं, लेकिन पंकज जी
शोध करनी चाहिए Arvind Kejriwal पर। अब वो मफलर निकल आएगा क्या इस बार?
नहीं, वो तो
हरियाणा इलेक्शन आ रहे हैं और वो खांसी शुरू हो जाएगी।
नहीं, बिल्कुल अरविंद के बिल्कुल Arvind Kejriwal पे शोध करना चाहिए। आफ्टर ऑल इस देश की फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी के अध्यक्ष हैं। दस साल के अंदर अंदर एक राष्ट्रीय पार्टी उन्होंने खड़ी कर दी, दो राज्यों में उन्होंने सरकार बना दी, दो राज्यों में उनके विधायक हैं, तो स्वाभाविक बात है। हम
लोकसभा में क्या हो जाता है? लोकसभा में क्या हो जाता है?
देखिए, लोकसभा में लोग एक नेशनल ऑल्टरनेटिव के लिए, एक प्रधानमंत्री के चेहरे के लिए वोट कर रहे होते हैं। तो लोकसभा के जो डायनामिक्स हैं वो आ, बाकी इलेक्शन से, स्टेट इलेक्शन से थोड़े अलग हैं, लेकिन वो भी समय की बात है पंकज जी। अभी अगले लोकसभा चुनाव का इंतजार करिए, अगले लोकसभा चुनाव का परिणाम बहुत अलग होने वाला है।
अच्छा, ये जो पूरा मामला था शराब वाला, शराब नीति वाला, आपको लगता है उससे कहीं ना कहीं डेंट हुआ है? जो दिल्ली के लोग हैं उनमें कहीं ना कहीं आपने अपना इकबाल खोया है। अब छह महीने बाद चुनाव होने जा रहे हैं, या आपको लगता है नहीं, जैसे मजबूती से आप चुनाव लड़े हैं पिछली बार के, उसी मजबूती से वापस आम आदमी पार्टी वापस से सरकार बनाएगी, आपको ऐसा लगता है?
देखिए, ये बात तो सच है कि ये जो पूरा फर्जी केस आम आदमी पार्टी के नेताओं पे लगाया गया, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी पे लगाया गया, वो एक कीचड़ उछाल, उछालने की कोशिश थी। वो ये जो कीचड़ उछालना चाह रही थी भारतीय जनता पार्टी, वो इतना ही था कि जी arvind kejriwal भी और नेताओं की तरह ही है, arvind kejriwal की आम आदमी पार्टी और पार्टियों की तरह ही है। यही इनका पूरा प्रयास रहा इस इन पूरे फर्जी केसेस से। लेकिन मैं जितना दिल्ली के लोगों में घूमती हूं और मैं जितना दिल्ली के लोगों को जानती हूं, और आप भी दिल्ली में रहते हैं, अगर आपको भी मौका मिले तो आप दिल्ली के आम लोगों से बात करिए। दिल्ली के आम लोगों को arvind kejriwal और उनकी ईमानदारी पे भरोसा है। दिल्ली के आम लोगों को पता है कि अगर arvind kejriwal ईमानदार नहीं होता ना, तो नोएडा, फरीदाबाद, गुड़गांव की तरह दिल्ली में भी आठ-आठ घंटे के पावर कट लग रहे होते। दिल्ली के लोगों को पता है कि अगर arvind kejriwal ईमानदार नहीं होता तो उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश की तरह दिल्ली में भी देश की सबसे महंगी बिजली होती। दिल्ली के लोगों को पता है कि अगर arvind kejriwal ईमानदार नहीं होता तो दिल्ली के सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों से बेहतर नहीं होते, मोहल्ला क्लिनिक में फ्री इलाज नहीं होता, महिलाओं की फ्री बस यात्रा नहीं होती और देश की इकलौती मुनाफे में चलने वाली सरकार नहीं होती। ये सब कुछ हुआ है arvind kejriwal जी की ईमानदारी की वजह से।
अच्छा, फिर
लेकिन मैं ये भी कहूंगी, जैसा मैंने आपको कहा, आप arvind kejriwal the person को अगर समझेंगे ना तो आपको समझ में आएगा उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया। क्योंकि जो व्यक्ति ईमानदार राजनीति के लिए जिसने अपनी जिंदगी लगा दी, भ्रष्टाचार के खिलाफ संघर्ष करने में जिस व्यक्ति ने अपनी जिंदगी लगा दी, आप उस इंसान के दिल का दर्द समझिए कि उस पर भ्रष्टाचार का आरोप लगता है। उनके मन में जब ये सवाल आता है कि कहीं दिल्ली के लोग ये तो नहीं सोचते, देश के लोग ये तो नहीं सोचते कि मैंने एक्चुअली कोई भ्रष्टाचार किया है, और यही रीजन है।
आपको लगता है देश की जो केंद्रीय एजेंसियां हैं, ईडी है, सीबीआई है, वैसे किसी को भी पकड़ के ले जाती हैं, अंदर कर देती है?
ये मुझे नहीं लगता, ये सुप्रीम कोर्ट को लगता है। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि केंद्र सरकार की एजेंसियां पिंजरे में बंद एक तोते की तरह हैं। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इन एजेंसीज को स्वतंत्र होना जरूरी है। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि arvind kejriwal जी की गिरफ्तारी सीबीआई द्वारा एक दुर्भावना के तहत थी, उनको एक दूसरे केस में बेल मिल गई थी तो वो जेल से बाहर ना आ पाए, इसके तहत थी।
आपने मुझे कहा जी,
आप मुझे ये बताइए, आप मुझे ये बताइए, ठीक है, आप कहिए कि जी विपक्ष की सारी पार्टियां करप्ट हैं, आम आदमी पार्टी करप्ट है, भारतीय जनता पार्टी करप्ट है, समाजवादी पार्टी करप्ट है, टीएमसी करप्ट है, भाजपा वाले दूध के धुले हैं। ऐसा कैसे है कि ये सारी एजेंसीज के सारे केसेस सिर्फ विपक्षी पार्टियों पे होते हैं, जहां पे विपक्ष की सरकारें हैं वहां पे होती हैं? ऐसा कैसे है कि बिहार की भारतीय जनता पार्टी की सरकार में रोज ब्रिज पुल गिर जाते हैं, एक एक साल पुराने पुल गिर जाते हैं, वहां पे कोई जांच नहीं होती, वहां पे सीबीआई ईडी का केस नहीं होता। गुजरात में मोरबी का पुल गिर जाता है, एक ऐसी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिला था जो दीवार की घड़ियां बनाती है, उस कॉन्ट्रैक्ट पे सीबीआई की जांच नहीं होती है।
जी।
तो ये तो सवाल उठेगा ही ना कि सीबीआई और ईडी स्वतंत्र, एक्चुअली ये सवाल भी नहीं उठता, किसी को नहीं लगता वो स्वतंत्र है, सबको पता है वो भारतीय जनता पार्टी के राइट हैंड है।
ठीक, ठीक है, ठीक है। आतिशी, आतिशी, मैं दो छोटे-छोटे सवाल आपसे और पूछना चाहता हूं। एक तो देखिए, आप मुझे कह रही हैं कि आप, आपको समझने के लिए वाकई शोध करना होगा। अन्ना हजारे नहीं समझ पाए उनको। जैसे ही कल, अ, जब वो बाहर आए तो अन्ना हजारे ने कहा कि भाई मैं तो कहता था कि उसको समाज सेवा करनी चाहिए, पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहिए, वही नहीं समझ पाए।
देखिए, मैं आपको बताऊं, पॉलिटिक्स का रास्ता आसान नहीं है, पॉलिटिक्स का रास्ता बहुत मुश्किल है और साफ सुथरे लोगों के लिए तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि जब आप पे रोज रोज कीचड़ उछाला जाता है, जब आप पे रोज रोज नए आरोप लगाए जाते हैं। देखिए, हम लोग राजनीति में पैसे कमाने नहीं आए थे, जो आज लोग आम आदमी पार्टी में हैं, हम लोग अपने करियर्स में बहुत सक्सेसफुल लोग थे। Arvind Kejriwal जी एक आईआरएस ऑफिसर थे, manish sisodia जी एक जर्नलिस्ट थे, raghav chadha जी एक सक्सेसफुल सीए थे। मैं विदेश में नौकरी करती थी, हमारे पास अच्छी अपॉर्चुनिटीज थी पैसा कमाने की। हम राजनीति में आए देश को बदलने के लिए। हम लोगों ने सैक्रिफाइस करी, बहुत अपनी जॉब्स की सैक्रिफाइस करी, हमने परिवारों ने बहुत सैक्रिफाइस करी, मुश्किल परिस्थितियों से हम गुजरे। जब उसके बाद आप पर कीचड़ उछाला जाता है, वो बहुत मुश्किल होता है किसी के लिए भी झेलना। लेकिन उस सब के बावजूद आज आप देखिए क्यों दिल्ली में सरकारी स्कूल अच्छे हुए, क्योंकि यहाँ पे आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal जी की सरकार थी।
जी।
अगर Arvind Kejriwal से समाज सेवा कर रहे होते तो सरकारी स्कूल इतने अच्छे नहीं होते।
ठीक है आतिशी, तो अगर ऐसा है तो लोग आप पर विश्वास अगर जताएंगे तो छह महीने बाद जब इलेक्शंस होंगे तो फिर से आपकी सरकार बनेगी, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। दूसरी चीज ये, ये बता दी, ये, ये बता दीजिए मुझे आखिर में कि क्या मैं भावी मुख्यमंत्री से बात कर रहा हूं क्या?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा हम भरोसा करते हैं।
हंसिए मत, बता दीजिए
देखिए देखिए कल कल हमारी विधायक दल की बैठक है तो फैसला वहां पर होगा।
भाई, इतनी सारी मिनिस्ट्रीज आप संभाल रही हैं।
देखिए, फैसला तो विधायक दल करेगा। दूसरा, मैं एक बात आपको जरूर बता सकती हूं, आम आदमी पार्टी की सरकार जो दिल्ली में है उसका मुख्यमंत्री कल कोई भी बने, आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली की जनता के लिए काम करती आई है, काम करती रहेगी।
ठीक,
हम कभी भी काम करने में पीछे नहीं हटेंगे।
thank you so much Atishi, आप चौपाल News18 इंडिया के हमारे मंच पर आई, बहुत बहुत शुक्रिया। लेडीज एंड जेंटलमैन, जोरदार तालियां।
और मैं निवेदन करूंगी न्यूज़ एटीन मैनेजिंग।